जय महाकाल दोस्तों तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगी कि अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो ऐसे कुछ पौधे जो आप बिल्कुल भी मत खरीदिएगा, क्योंकि वो जो पौधे उसमें फूल नहीं आएंगे और ना ही वो उन ग्रो हो पाएंगे विंटर सीज़न में। तो ऐसे कुछ पौधों के बारे में आपको बताने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहला जो पौधा है अपराजिता का है। विंटर में इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है और पौधे की जो ग्रोथ है वो रुक जाती है। आपको लगेगा कि पौधा डेड हो गया, बट ऐसा कुछ नहीं है। समर सीज़न में फिर से इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। तो ये पौधा अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो बिल्कुल भी नहीं खरीदिएगा, आपके पैसे जो है वेस्ट हो जाएंगे। मैं कुछ ऐसे पौधों के जो नाम है वो भी कमेंट बॉक्स में लिख दूंगी। अगर आपको पौधों के नाम याद नहीं रहेंगे तो वहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या आपको मैं फ़ोटो भी दिखा रही हूँ कि अगर ना, नाम याद ना हो तो आप इस पौधे को देख लें ताकि आप आसानी से पहचान सकें। तो ये सब जो पौधे मैं बताने वाली हूँ आप ये सब बिल्कुल भी मत खरीदिएगा, इसलिए मैं ये वीडियो आपके लिए ही बना रही हूँ। तो समर के कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जो विंटर में उनकी ग्रोथ रुक जाती है, क्योंकि जो धूप होती है सही से नहीं हो पाती है। तो विंटर सीज़न में इसमें फ्लावरिंग नहीं होती और या पौधे जो अगर सो प्लांट है तो ग्रोथ नहीं होते। तो इसमें देखिए दूसरा पौधा मैं बताने वाली हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉस रोज़ है। तो विंटर में इसमें भी फ्लावरिंग बंद हो जाती है, मार्च अप्रैल में फिर से फूल आना शुरू हो जाएंगे। ये यहाँ पे देख सकते हैं जेड प्लांट भी है, ये भी आप विंटर में मत खरीदिएगा, इसकी भी ग्रोथ जो है स्लो हो जाती है। यहाँ पे हम बात करते हैं टर्टल वाइन की। अभी जितना ये घना हो चुका है बट विंटर में ज़्यादा ये घना होने वाला नहीं है। यहाँ पे बात करते हैं रोहियों की। ऐसे तो इसमें ज़्यादा कुछ खास होता नहीं असर, लेकिन फिर भी ग्रोथ थोड़ी रुक जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आपको जो भी स्टार्टिंग में दिखाता है फूल भी खिल चुका है। तो अभी कुछ फूल आएंगे अगर आपके पास प्लांट है, लेकिन जैसे ही नवंबर दिसंबर आएगा पूरा इसका जो ग्रोथ है एकदम रुक जाता है। तो आप इसको फूल देख के भी आप इसको पहचान सकते हैं, बहुत लोगों को तो पता ही होगा। यहाँ पे बॉन्डिंग जू की बात करते हैं तो विंटर में ये भी आप मत खरीदिएगा, इसकी भी जो ग्रोथ है रुक जाती है। ये भी एक शो प्लांट है। यहाँ पे मैं बताऊंगी चंपा का जो पौधा है विंटर में इसकी भी ग्रोथ रुक जाती है, इसमें भी बहुत अच्छे फूल आते हैं। तो पौधा तो काफ़ी अच्छा से ग्रो हो गया है, मैंने कटिंग से लगाया था, बट अभी ये विंटर में इसमें फ्लावरिंग नहीं हो पाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्पल हार्ट है, तो प्यारे से छोटे से दो फूल भी आए हुए हैं इसमें, लेकिन विंटर में ये भी डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है। आगे और भी कुछ प्लांट मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ पे देख सकते हैं ब्लीडिंग हार्ट है, एक ही गमले में दो प्लांट लगे हुए हैं। तो ये वाला ब्लीडिंग हार्ट है, विंटर में ये भी डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है। और साइड में आप सदाबहार देख सकते हैं, तो इसकी भी ग्रोथ थोड़ी रुक जाती है।
और कुछ प्लांट मैं आपको दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हैं मधुमालती का है तो समर में इसे बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। मैंने कटिंग से लगाया हुआ है उसको। और ये कनेर का पौधा है तो ये भी इसमें भी बहुत प्यारे से फूल आते हैं। येलो वाला कनेर का पौधा है ये। तो विंटर में इसमें भी फूल आना बंद हो जाता है। अभी तो काफ़ी छोटा पौधा है। तो यहाँ पे मैं कुछ बताऊँगी, इस तरह से अगर पत्ते सूख रहे हों, कुछ है तो आप इसको तोड़ के हटा दीजिए। पूरा पौधे को ट्रिम नहीं करना, लेकिन इस तरह से कुछ सूख रहा हो पत्ता या कुछ फूल सूख रहे हो, उसको तोड़ के हटा दीजिए। यहाँ पे मैं एक और प्लांट आपको बताऊँगी, थुहर का है, ये भी एक मेडिसिनल प्लांट है। यहाँ पे मोगरा है तो इसमें भी फ्लावरिंग बंद हो जाती है, समर का प्लांट है ये, बहुत अच्छे फूल आते हैं इसमें। यहाँ पे आप देख सकते हैं अडेनियम है, इसकी भी ग्रोथ रुक जाती है डोरमेंसी पीरियड में। एक डेविल बैकबोन है, इसकी भी तीन चार वैरायटी आती है तो मेरे पास ये सिंपल वाला है। यहाँ पे बात करते हैं आंवले की पौधे की और शमी पौधे की, ये भी दोनों प्लांट जो है डोरमेंसी पीरियड में चले जाते हैं। तो यहाँ पे तुलसी जी के पौधे की बात करूँगी तो विंटर सीज़न में इनका भी कुछ यही हाल होता है, ये भी डोरमेंट हो जाते हैं, ग्रोथ रुक जाती है, पत्तियों का कलर थोड़ा आपको चेंज लगेगा। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँगी गंधराज का मैंने कटिंग लगाया था, तो इसमें भी फ्लावरिंग नहीं आती है विंटर में। फ्रेंड्स, ये एक और पौधा है, टेंगल हट है, तो ये भी एक हैंगिंग बास्केट प्लांट है, ये भी डोरमेंट हो जाता है। तो फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसे लगी। और भी बहुत सारे प्लांट हैं, अगर मैं बताऊंगी तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी।